Hello everyone, welcome back on my YouTube channel. तो आज हम जो रिप्रोडक्शन होता है हमारे रिप्रोडक्शन के बारे में जानेंगे। तो रिप्रोडक्शन क्या होता है? जब कोई भी जो ऑर्गेनिज्म होता है वो अपने जैसे ही किसी और इंडिविजुअल को प्रोड्यूस करता है तो वो क्या होता है, हमारा रिप्रोडक्शन कर कहलाता है। जो रिप्रोडक्शन होता है वो हमेशा इंडिविजुअल्स सेम स्पीसीज के एक तरह के इंडिविजुअल्स के बीच में होता है और इंश्योर कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ। इससे ये जो क्या होता है, कंटिन्यूटी बनी रहती है। मान लीजिए अगर रिप्रोडक्शन ही नहीं होगा तो जो अगर रिप्रोडक्शन नहीं होगा तो जो पहले वाले व्यक्ति हैं तो वो तो साथ साथ मरते रहेंगे। तो ये क्या करता है, इंश्योर कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ। इससे जो है लाइफ की उसी टाइप के जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो प्रोड्यूस होते रहते हैं। फिर है हेल्प इन इवोल्यूशन, इससे क्या होता है, इवोल्यूशन में भी हेल्प मिलती है। इनहेरिटेंस, इनहेरिटेंस क्या होता है, पेरेंट्स का जो डीएनए है वो ऑफ स्प्रिंग्स पे आ जा, मतलब ऑफ स्प्रिंग्स के बाद जब के पास जब सेल्स जो हैं वो हमारे डिवाइड होके आते हैं तो जो डीएनए है, जो पेरेंट्स का डीएनए वो भी ऑफ स्प्रिंग्स के पास आ जाता है। अब हम देखते हैं concept of unicellular and multi multicellular. अब जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं और जो हमारे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके बारे में, जो यूनिसेलुलर जो ऑर्गेनिज्म होते हैं इनके अंदर क्या होता है, एक सेल ही सारे के सारे फंक्शंस क्या करता है, परफॉर्म करता है। इनके अंदर सिर्फ एक ही सेल होता है जो कि सारे के सारे काम करता है। जैसे मान लीजिए हमारा सेल है, जब इसका डिवीज़न होगा, ये माइटोसिस होगी तो इसका क्या होगा, डिवीज़न, एक सेल ये बन गया, एक सेल ये बन गया, तो ये हो गया हमारा रिप्रोडक्शन। और जो मल्टी सेलुलर जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उसमें क्या होता है, माइटोसिस होता है, देन ग्रोथ जो है माइटोसिस से ग्रोथ होती है, मियोसिस से गैमेट बनते हैं और देन रिप्रोडक्शन होती है। और मल्टी सेलुलर में जैसे कि क्या होता है हमारा, मल्टी सेलुलर के अंदर होता है, मल्टी सेलुलर के अंदर हमारा होता है ह्यूमन। अब ह्यूमन के अंदर जब रिप्रोडक्शन होती है तो जो हमारे 46 क्रोमोसोम होते हैं एक ह्यूमन के एक सेल के अंदर, तो हमारे जो 23 जो क्रोमोसोम होते हैं वो किससे आते हैं, मदर से आते हैं। और जो 23 क्रोमोसोम होते हैं वो किससे आते हैं, फादर से आते हैं। तो ऐसे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स के अंदर ऐसे रिप्रोडक्शन होती है। उसके बाद में हम देख लेते हैं कि types of types of reproduction की रिप्रोडक्शन कितने प्रकार की होती है। तो हमारी जो रिप्रोडक्शन होती है वो टू टाइप्स की होती है। फर्स्ट होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेकेंडली होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो हमारा जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है उसके अंदर टू पेरेंट्स होते हैं, गैमेट की फॉर्मेशन होती है, क्या होता है इसके अंदर फर्टिलाइजेशन होता है और जाइगोट जो होता है हमारा, जब जाइगोट डेवलप हो जाता है तो उससे क्या बनता है, एम्ब्रियो। उसके बाद में जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन उसके अंदर सिर्फ एक ही पेरेंट होता है, गैमेट की कोई भी जो है फॉर्मेशन नहीं होती है, इसके अंदर कोई फर्टिलाइजेशन नहीं होती है, इसमें सिर्फ क्या होता है गैमेट्स का फ्यूज़न होता है और इसके अंदर न्यूक्लियस फ्यूज़ होता है।
So thank you very much. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।